प्रबीन कुमार नाम का व्यक्ती मेडीकल से अपनी दवा लेने गया एक मेडीकल पर जब दवा नहीं मिली तो उसने दूसरे दुकानदार से दवा का मूल्य पूछा तो दुकानदार ने उसको दवा की कीमत 55 रुपे बताई जिस पर वो दूसरे मेडीकल विक्रेता पर पहुँच गया और दवा मांगने लगा पर दुकानदार ने वो दवा 150 रुपे की बताई जिससे ग्राहक और दुकानदार से नोगचोग हो गई वहाँ पर भीड एकत्रित हो गई उसी दोरान किशी व्यक्ती ने मेडिया कर्मियों को सूचना दी सूचना मिलते ही मेडिया कर्मी भी पहुच गए जब दवा लेने आई व्यक्ती से पूछा गया तो उसने बताया कि ये हमसे 55 रुपई की जगे 150 रुपई दवाई के ले रहे हैं जबकि वही दवाई दूसरे मेडिकल पर 55 रुपई की मिल रही है देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर